नमस्कार में हूदिवे विहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 20 नवेंबर दिन बुद्धवार खबरों के उबने से पहले एक नदर सुर्ख्यों पर सेक्षकों के चांसफर पोस्टिंग पर लगी रोग सरकार तबादला नीती में कर सकती है संसोधन नई और सरल तबादला नीती लागू होने की उमीद दसवी बाद्वी के परिक्षा फर्म भरने की बरहिती थी 25 नवेंबर तक भर सकते हैं फर्म 23 नवेंबर तक करा सकते हैं रजिस्टेशन बिहार की राजगीर में भारत ने लहराया पर्चम जापान को हराते हुए फाइनल में पहुचा भारत आज चीन के साथ होगा फाइनल मुकाबला बिहार सरकार जमीन सर्वे की प्रक्रिया को बनाएगी सरर भूमंत्री ने नए कानून बनाने का किया अलान सैदे संचलाधिकारी हुए निलंबर बिहार संग्राले डिजिटल ई-कॉमर्स प्रोग्राम कर रहा शुरू बिहार के कलाकारों और बुनकरों को होगा फाइदा ओल्लाइन उपलब्ध होंगे हस्त सिल्प और कलाकिरे थी बच्चों में बढ़ रही डील्स देखने की आदत इसे खत्म करने के लिए स्क्रिन टाइम लिमिट करे सेट जानी कैसे सेट करे स्क्रिन टाइम क्रीसी रोट वैप के अंतरगत योजनाओं की हुई समेक्षा खिसानों को प्रोट सहान डासी देने की हुई बात वायू प्रदूसन कम करने पर भी होगा काम चले बढ़ते अब तक के 25 बरी खबरों के और विस्तार से सेंटर फोर डेवलप्मेंट ओफ एडवांस्ट कम्प्यूटिंग यानी CDAC ने प्रोजेक्ट इंजीनियर समित कई पदों पर भरती निकाले हैं ये भरती कुल भथतर पदों के लिए है इच्छो कमिदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट www.cdac.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं आविदन प्रक्रिया शुरू है और आविदन करने के इंतिम तारीक 5 बिसंबर है इस भरती के लिए जरूरी है कमिदवारों ने किसी मानिता प्राप्ट संस्थान से कॉलेच से और वस्विद्याले से संबंधित विसे में इंजीनियरिंग या इससे संबंधित डिगरी हासिल की हो भरती से संबंधित सर्टीक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूजना को देख सकते हैं मुख्य मंत्री निदीज कुमार की अध्यक्स्ता में हुई मंगलवार को कैबिनेट बैठक में राजिक के विकास को लेकर कई महत्वपूर्ण फैस्ते लिए गया है बैठक में कुल 9 जूदों पर मुहर लगी जिनमें विभिन योजनाओं की स्विक्रती नए पदों का स्रीजन और रासी की स्विक्रती सामल लही मुखे निर्नायों में बिहार राजियल्प संख्यक आवासी विद्याले योजना के तहत पटना और पस्ट्म चंपारन में नए विद्यालेओं के निर्मान के लिए 5,665.42 लाक रुपे और 5,047.74 लाक रुपे की प्रस्थास्निक स्विक्रती दी गई है इसके अलावे महिला संबात कारकरम के आयोजन के लिए 225.78 करोर रुपे की रासी मंजूर की गई है पथ निर्मान विभाग को भी कई परियोजनाओ के लिए प्रस्थास्निक स्विक्रती मिली है जिन में सरक निर्मान और मजबूती करन कारिस सामल है इन निन्यों से राजे में सेक्षा, सरक और मिथला कल्यान के शेतर में महत्वपूर्ण सुधार के उमीद है एसियन महिला हौकी चैंपियनसिप के फाइनल में भारत ने अपनी जगह पक्की कर ली है बिहार में पहली बारस मुकाबले का आयोजन हो रहा है फाइनल में भारत का मुकाबला चिन से होगा पीते दिन खेले गए दूसरे समी फाइनल में भारतिय टीम ने सांदार प्रदर्सन करते वे जापान को दूस होने से हराया है और ये उनकी लगातार छटी जीत थी आज चीन के खिलाब फाइनल मुकाबला होगा सेमी फाइनल में भारतिय टीम को दर्सकों का पूरा समर्थन मिला खासकर राजगीर से आई भीर ने टीम का उच्छा बढ़ाया जिससे खिलाइयों को अच्छा प्रदर्सन करने की प्रेड़ ना मिली भारतिय महिला होगे टीम ने इस प्रत्योगिता में अब तक बहतरीन खेल दिखाया है और फाइनल मुकाबले के लिए तैयार है बिहारी बात्रिय स्पेसल में आज हम बात करेंगे सुहासनी मुले के बारे में इनका जन्म आज के दिन वर्स 1950 में बिहार के पटना में हुआ था यह समिया बॉलिवोड और मराटे फिल्मों के साथ टेलिविजन में भी काम कर चुकी है और ऐसा करने वाली एक मात्र भारतिय अभिनेत्री रही है इन्होंने अपने केरियर में पांच राष्टे फिल्म पुरस्कार अपने नाम की 1965 में इने पियर्स साबुर ने अपना मॉडल चुना था इन्होंने कई प्रसिद फिल्मों में काम किया है निसमे ग्रहन, रामनगरी, अपरूपा, अपेक्षा, सत्रंज, लगान, मुहन, जोद्रो आदी सामिल है टीवी सीरियल में कुल वधू क्यूंकि स्यास में कभी बहू थी पिया का घर आदी सामिल है इंटर और मैट्रिक वार्षिक परिक्षा 2025 के लिए बिहार विद्याले परिक्षा समीती ने परिक्षा फॉर्म भरने के अंतन तिथी बरहा दी है अब विद्यार थी 25 नमेंबर तक परिक्षा फॉर्म भर सकते हैं जबकि पहले ये तिथी 23 नमेंबर थी परिक्षो समीते के अध्याक शानंद के सोड ने चात्र हित को ध्यान में रखते हुए ये निरने लिया है अब तक इंटर में 12 लाग से जादा और मैट्रिक में 15 लाग से जादा विद्यार थी फर्म भर चुके हैं इसके लावे जो विद्यार थी रजिस्टेशन से वंचत है विद्यार थी किस नवेंबर तक रजिस्टेशन करा सकते हैं और 25 नवेंबर तक फर्म भर सकते हैं विद्यार्थ 21 नवेंबर तक हस्ताक्षर युक्त रजिस्टेशन कार्ड भी अपलोड कर सकते हैं अन्यता परिक्षा में सामल नहीं हो सकेंगे बिहार के पथ निर्मान में भाग ने अब सरकों के स्थिक आखलन आर्टिफीसल इंटेलिजन्स यानि AI और मसीन लर्निंग यानि ML की मदद से करना शुरू किया है इस योजना के तहट 2000 किलोमेटर सरकों को पाइलेट प्रोजेक्ट के तौर पर जोरा गया है इस प्रनाली में सरक के गढ़े दरारे, बैरियर के स्थिती और अन्य समस्याओं को कोडिंग के रूप में मसीन लर्निंग सिस्टम में एक डाला गया है एक विसेस वाहन में लगे सेंसर के माध्यम से ये प्रनाली सरक पर घूमकर समस्याओं का पता लगाती है और रिपोर्ट तयार करती है रिपोर्ट के साथ संबन्दित इंजिनियरों को भी अलर्ट किया जाता है सबसे हम बात यह है कि सरकी मरम्मत के लिए फोटो और जेपियस टेटा की मदद से सही अस्थान पर जाकर ही रिपोर्ट अप्लोड की जाती है जिससे फरजी रिपोर्टिंग को रोका जा सके बिहार में सरकारी सिक्षकों के लिए एक बड़ा अपडेट है राज्यो सरकार ने सिक्षकों के तबादला और पोस्टिंग पर फिलहाल रोक लगा दी है सिक्षकों मंत्री सुनील कुमार ने मंगलवार को ये जानकारे दी और कहा कि मुख्य मंत्री नितिस कुमार के निर्देश पर राज्य सरकार तबादला निति में संसोधन कर सकती है अब तक किवल सक्षमता परिक्षा पास किये गए सिक्षकों के तबादले होंगे इसके बाद एक नई और सरल तबादला नीथी बनाई जा सकती है सिक्षव भाग द्वारा एक ओल्लाइन पोर्टल के माध्यम से अस्थानांतरन के लिए आवेदन किये जा रहे थे इसके अलावे पटना हाई कोट ने भी इस मामले में सरकार से जवाब मांगा है और तबादला प्रक्रिया पर तीन सब्ताह तक रोक लगाई है बिहार सरकार जमीन सर्वे की प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए नया कानून लाने जा रही है इस संबत में राजस्वा और भूमी सुधार मंत्री डॉक्टर दिलीब जैसवाल ने घोसना की उन्होंने कहा है कि मौजूदा भूमी सर्वे में असमंजस के कारण लोगों को परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है इसलिए इस प्रक्रिया की अब धीग परहाई गयी थी नए कानून से लोगों को भूमी सर्वे कराने में कोई परिशानी नहीं होगी मंत्री ने ये भी कहा कि सभी राजस्व अधिकारियों को लंबित मामलों का नप्टारा नर्धारित समय सीमा में करने के निरतेस Tea कहा है चिंता का कारण बन गई है, खास कर बच्चों के लिए, क्योंकि वे जादा समय सोसल मेडिया पर बिताते हैं, जो उनकी सिहत के लिए ठीक नहीं है, यदि आपका बच्चा भी दिन रात फोन से चिपका रहता है, तो आप कुछ सेटिंग्स का उपयोग कर सकते हैं, जो जादे के लिए टाइम लिमिट सेट कर सकते हैं, जैसे इंस्ट्राग ग्राम के लिए इसके लावे बेड़ टाइम और फोकस मोड जैसे विकल पर भी मिलते हैं, जो फोन के अधिक उपयोग की आदत को कम कर सकते हैं, विहार के माध्यमिक और उच माध्यमिक विद्यालों में कारण पुस्तकाले ध्यक्षों को अब यी सिक्षा को पोड़ल से जोरा जा रहा है विभागने सभी जिलों के डीयो को निर्देश यह उस्तकाले ध्यक्षों के आंकरे पोर्टल पर अप्लोड करने के निर्देश ये हैं इसके बिना दिस्मबर तक का वेतन जारी नहीं किया जाएगा बिहार के पर्यावरन वन एवं जलवायो परिवर्तन मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार के अध्यक्षता में क्रिसी रोड मैप के अंतरगत विभिन योजनाओं के समिक्षा की गई इसमें क्रिसी वाणी की योजना, हर खेत सचाई का पानी योजना, एको परिटन, भूझल सानक्षन और गारलेंट ट्रेंग्स जैसी योजना इस सामिल थी मंत्री ने विभाग अधिकारियों को नर्देश दिया के क्रेसी वाने की योजना के तहट किसान को प्रोच चाहन रासी का वितरन जन प्रतिनिदियों और पर्यावरन मित्रों की मौजूदगी में किया जाए और इसकी जानकारी अस्थानिय समाचार पत्रों में प्रकास्त की जाए इसके लावे हर खेट सचाई योजना के तहट 42 अस्थलों पर योजना तयार की जा चुकी हो और किस अस्थलों पर कारे शुरू हो चुका है वायू प्रदूसन को कम करने के लिए पठना गया और मुसफपरपुर को नगर बन योजनाओं के तहत सुधारने के भी नरदे एस्तिये गए हैं रेलवे ने सामानिस रेनी के यात्रियों के लिए सुवधाओं को बढ़ाने के लिए कई कदम उठाए हैं पिछले तीन महीनों में रेलवे ने विभिन ट्रेनों में लगभग 609 सामानिस रेनी के कोच जोरे हैं नवेंबर तक करीब हजार अतरिक्त कोच 370 नियामित ट्रेनों में जोरे जाएंगे जिससे रोजाना एक लाख यात्री लाभानवित होंगे इसके लाभी अगले दो वर्सों में 10,000 से जादा नौन एसी कोच रेलवे बेरे में सामल के जाएंगे जिससे 8 लाख अतरिक्त यात्री रोजाना रेल यात्रा कर सकेंगे इस दिसामें रेलवे ने GSS रेनी के कोचों का निर्मान तेजी से किया है वही मुझपरपुर से अनंद विहार चलने वाली सब्त क्रांती एक्स्प्रेस क्लोन ट्रेन को 15 घंटे देरी से चली साथ ही कई अन्य ट्रेने भी घंटों लेट पहुंची जिससे यात्री परिशान रहे बिहार की उपमुखे मंत्री विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि खनन संबंधित जाच में पुलिस को खनन अधिकारी के उपस्थती सुनिस्त करनी होगी उन्होंने अवैद खनन और ओवरलोडिंग के खिलाफ बिहार की करी नेती के पुष्टी की इसके अलावे विद्न धर्म काटा के माप में अंतर को कम करने के लिए नियमत छापे मारी करने का आदेश थिया सुमवार को उन्होंने बिहार ट्रक ओनर असोसियेशन के प्रतिनिधियों के साथ वैठा के रिस्मे खान विभाग के प्रधान सचीव और खान निदेशक भी मौजूद थे असोसियेशन ने खनन पट्टे धारी को ऑनलाइन भुकतान प्रनाली शुरू करने ट्रांजीट फिसको रेलवे से आने वाले खनीजों पर भी लागू करने और गीले बालू के परिवहन के लिए सक्त कारवाई की मांग की है साथ ही ओवर्लोडिंग पर जुर्मारा बनाने की भी मांग की गई है बिहार संग्राले अब एक डिजिटल ई-कॉमर्स प्रोग्राम शुरू करने जा रहा है जिसके तैद बिहार के कलाकारों और बुनकरों द्वारा निर्मित हस्त सिल्प और कलाकरीतियां ऑनलाइन उपलब्ध होंगी इस पहल का उदेश देश विदेश में कला प्रेमियों तक बिहार के सिल्प और संस्कृति को पहुचाना है संग्राले के अपर निदेशक असो कुमार सिनहा ने बताया कि इस प्रोग्राम से विदेशों में बैठे लोग भी बिहार की कलाकेर्थियां खरीच सकेंगे इसमें मिथला पेंटिंग मंदुसा पेंटिंग टेरा कोटा जैसी वस्तवे सामल है साथ ही बिहार संग्राले अपनी वेबसाइट सौपिफाई पर ये सामान उपलब्द कराएगा जिससे गाउं के रहने वाले कलाकारों को भी लाब होगा इस परियोजना का लाब उन्हें मिलेगा जिनकी कलाकेर्थियों की जानकारी आम तोर पर नहीं होती है अगले 15-20 दिनों में वेबसाइट तयार होने की बात सामने आई है बिहार राज्यपत परिवहान निगाम ने पटना मुसपरपुर वालमिकी नगर और भैसा लोटन के बीच बस सेवा शुरू करने की तैयारी की है दिससे महर से वालमिकी के आस्रम तक पहुचना आसान होगा तिरहुत प्रमंडल ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और इस रूट पर दो बसें रोजाना चार फिरे लगाएंगी ये पहली बार है जब पटना मुसपरपुर वालमिकी नगर भैसा लोटन तक सीरी बस सेवा शुरू हो रही है इसके लावे सीता मरी से पटना जाने वाली रूट पर भी नई बस सेवा शुरू की जाएगी जो सराया, जटकॉली घाट, लाल गंज से होकर चलेगी साथी अरे राज से पटना के बीच भी नई बस सेवा का संचालन होगा, जो साहिब गंज और दिवरिया होते हुए पटना पहुचेगी, ये सभी बस रोजाना दो फेरे लगाएंगी बिहार के मुंगेरे में नौकरी के नाम पर ठगी के मामले की शिकायत सामने आई है, जमालपूर में बेरासी लोगों ने पुलिस से कारवाई की मांग की, जिन में से कई निल लाखो रुपे निवेस किया थी, जॉलिवूर इंडस्ट्री ज प्राइवेट लिम्टेड कंप अपनी की ऑफिस और घर पर ताला लगा दिया, करीब 600 लोग 15-20 करोर रुपे की ठगी का सिकार हुए, पुलिस ने ओपरेटर धीरच कुमार को हिरासत मिलिया है और अन्य आरोपियों की तलास जारी है, बिहार में अगले महीने एक अत्याधुनिक दो इंजन वाले हेलिकॉ करकार के पास रहेगा, जैसे लीज पर मंगवाया जा रहा है, हेलिकॉप्टर हर महीने 25 घंटी के उरान भरेगा, और अगर सेवा संतोस जनक रही तो इससे तीन महीने के लिए बढ़ाया जा सकता है, राजसरकार ने ये सुनस्त किया है कि हेलिकॉप्टर की रख रखाव, सिम्मेदारी, लीज पर लेने वाली कंपनी की होगी, इसके लावे राजसरकार उन्डेयन शेतर को अत्या धुनिक आधुनिक बनाने के लिए पाइलेट प्रसेक्शन के लिए नवीन्तम फ्लाइट सिमुलेटर खरीदने के भी योजना बना रही है, बिहार में लगातार घ तापमान 26-28 डिगरी होने चाहिए, प्रदेश में आज का अधितम तापमान 26-28 डिगरी रहने की संभाब ना है, वही नियुनतम तापमान 16-18 डिगरी और कुछ जगों पर 14-16 डिगरी रहने की बात कही गई है किसंगंज के बहादूर गंज पुलिस ने एक बड़ी सराब तसकरी को उजागर किया है, पुलिस ने एक तेल टैंकर से भारी मातरा में सराब की खेब जब्त की जिसमें 4929 लीटर विदेशी सराब सामल थे, ये सराब सिलीगुडी से हाजेपुर ले जाई जा रही थी, पुलिस ने टैंकर के चालक अभिसे कुमार और उप चालक हरी चरन राय को हिरासत में लेकर पूछताच शुरू की है, इस मामले में थाना कांड संक्या 348-24 दर्ज कर कारवाई जारी है, नेशनल काउंसल फोर टीचर आजूकेशन यानि NCTE अगले साल से चार वर्सी ये, ब लेकिन नए विसायों के जुड़ने से कोर्स में विविदता आएगी, इस कोर्स के तहत पूरे भिहार में चार कॉलेज चल रही हैं, जो बी आर एबियू से जुरे हैं और हर साल 400 सीटों पर दाखला होता है, NCTE सब भी B8 कॉलेजों को इंडिग्रेटर B8 में बदलने की तय यारी कर रहा है, इसके लिए कॉलेजों की आधारवुत, सरचना और सक्षकों की जानत की जा रही है, इसके लावे साइन्स लैब की सुवधा भी दी जाएगी और प्रसक्षों सक्षकों को डिजिटल तकनीक के उप्योग की ट्रेनिंग भी दी जाएगी बिहार सरकार ने मैथली को सास्तृय भासा का दर्जा देने के लिए किंदर सरकावर को प्रस्ताव भेजा है, राजिट सक्षव विभागने से सास्तृय भासा की सूची में सामल करने की मांग की है जदियों के कारेकारी अधियाक्ष्व राजिस सवा सांसत संजय जान इस जानकारी को साज़ा करते वे कहा कि इस से मैथनी के सनक्षन और समवर्धन में मदद मिलेगी और मिथला तथा बिहार की भासाई धर्वहर का सम्मान होगा सक्षा मंत्री सुनील कुमार ने केंद्रिये ग्रे मंत्री आमित सा को पत्र लेकर बताया कि मैथनी के लिपी परंपरा सम्रेथ है और ये भासा 2000 साल पुरानी है जो अब तक सक्षा प्रसासन और संस्कृति में महत्वपूर्ण भुमिका निभा रही है बिहार विधानसवा चुनाब 2025 को लेकर मुख्य मंत्री निदेश कुमार अपनी राज़ व्यापी यात्रा शुरू करने जा रहे हैं जो सीथ कालिन सतर के बाद दिसंबर के पहले हफते से शुरू होगी इस यात्रा के दोरान मुख्य मंत्री समबात कारकरम के दहत महिलाओं से समबात करेंगी उनकी समस्यां सुनेंगी और जीविका दिदियों से भी बात चीत करेंगी ये कारकरम हर जिले में आयोज़त होगा जिसमें समंधित मंत्री और प्रभारी मंत्री भी सामल होगी राजसरकार ने सियात्रा के लिए 225 करोड 78 लाख रुपए खर्च करने की मंचूरी दी है बिहार कैबिनेट की हालिया बैठक में इस हुजना को अंतिम रूप दिया गया है बीते दिन राश्टिय लोग जन सक्ती पार्टी यानी RLJP की दो दिवसी राज्यकारेकारेनी की पहली बैठक हुई जिसमें पार्टी के नेताओं ने राश्ट्य अध्यक्ष पसुपती कुमार पारस के सामने कई हैं मुद्दों पर चरचा की नेताओं ने बिहार 2025 विधान सवा चुनावी रननीती गठवंदर बंदर और पार्टी के भविशे पर अपने विचार रखें पूर्व सांसर चंदन सिंग ने एंडिय में पार्टी के अंदेखी का मुद्दा उठाया हालंकि सभी ने अपने अध्यक्ष पर भरोसा जदाते वे उनका समर्थन किया और उनके फैसले का स्वागत किया कई कार्णों से दर्जह भारत के तिहास में आज की तारीख आज के दिन वर्स 1917 में कॉलकाता में बोस अनुसंधान संस्थान की अस्थापना हुई थी आज के दिन वर्स 1981 में भासकर उपकरा को छोड़ा गया था आज के दिन वर्स 2008 में अधन की खारी में अपने वेबसाइक जहाजों की रक्षा के लिए भारत ने गाइडेड मिसाइल युक्त एक विद्वनसक जहाज को भेजा था आज के दिन वर्स 1989 में बबीता फोगाट का जन हुआ था ये एक भारती महिला फ्री स्टाइल पहलवान है आज के दिन फ्राइंग सिख के नाम से प्रसिध मिलखा सिंग का वर्स 1989 में जन हुआ था सोसल मेरिया पर बारल हो रहे खबरों में दावा किया जा रहा है हम प्रति दिन आप से पांच ऐसे जरूरी समाल पूछेंगे और उसका जवाब बताएंगे जो कि BPSC बिहार पुलिस जरोगा समय तैसेसी जैसे अन्य प्रतोगी परिक्षों में काम आएंगे सवाल इतिहास बिहार स्पेसल विग्यान करन्ट अफिर्स और भुगोस रहेंगे पूछे क्या 5 सवालों मैं अपने कितना सही उतर रिया हैं हमें कोमेंट मेलेकार जरूर बताएं तो हमारा पहला सवाल है हाली में किस ने वाई भारत मैटर्स कुस्तक का विमोचन किया है ओपशन ने है एस्टेश संकर ओपशन ने है नरेंदर मोदी Option C है प्योस कोई, Option D है जगदीब धनकर, इसका सहीं तर है एस्ट्या संकर हाली में सोलवा इंडियान गेम डिवलपर सम्मेलन कहां शुरू हुआ है Option A मुंबई, Option B है गुरुगराम, Option C है हैदराबाद, Option D है बैंगलॉल, इसका सहीं तर है हैदराबाद हाली में किसने महिला विस्वे बिलिडियर्स चैंपियन्सप का खिताब जीता है, Option A है सुमा शिरूर, Option B है कीरत भंडाल, Option C है एल्स रूती, Option D है माधुरी बर्थवाल, इसका सहीं तर है एल्स रूती होम रूल कारेकरता बाल मुकुंद वाजपई ने किस से पुस्तिका की रचना की थी, Option A है स्वराज का था, Option B है भारत माता की जै, Option C है होम रूल का था, Option D है तिरहुत समाचार, इसका सहीं तर है स्वराज का था, बेगु सराय में चौकिदारी करके विरुद आंदोलन निम्र में से किसका एक हैसा था, Option A है और सहीं तर है स्वराज का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों अपना जवाब हमें हमारी कॉमेंट सेक्षन बॉक्स में ले कर दिया है, जिन्होंने हमारी दोर पुछे के इसी के साथ वरतियाद के सवाल क्यों राज का सवाल है, क्या आपके शूटर में बी जमीन सर्वे से संबंधित कोई परिशानी आई है या नहीं, आप अपना जवाब हमें कॉमेंट पलिए कर ज़रूर बताएं, आज के लिए तना ही, बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते हैं बिहारी निईज और साथ अगर आप यूरोप से देख रहे हैं तो चैनल को लाइकन आप वागव से देख रहे हैं तो पेच को फॉलू करना ना भूले धन्यवाद